साथियों नमस्कार, उम्मीद करता हूँ आप अच्छे होंगे, बढ़िया होंगे, मस्त होंगे। साथियों आज हम चर्चा करेंगे हाइड्रोजन बॉन्डिंग के ऊपर, हकल रूल्स के ऊपर और Covalent bond fission के ऊपर चर्चा करने वाले हैं। इंपॉर्टेंट टॉपिक है ये तीनों टॉपिक और एग्जाम में अक्सर पूछे जाते हैं। जो भी टॉपिक मैं करवा रहा हूँ BSc first year chemistry के, वो सभी टॉपिक जो है इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट टॉपिक के ऊपर ही वीडियो है। तो सभी वीडियो सिस्टमेटिक तरीके से कंप्लीट करें और अपनी तैयारी करें। तो साहब चालू करते हैं अपन हाइड्रोजन बॉन्डिंग की की बात करा आप, हाइड्रोजन बॉन्ड की बात करा साहब कि हाइड्रोजन बॉन्ड होता क्या है साहब, क्या करामात है इस हाइड्रोजन बॉन्डिंग में। तो हाइड्रोजन बॉन्डिंग क्या होता है, एक फर्जी बॉन्ड है साहब ये, है ना। जब भी अपन बॉन्ड की बात करते हैं साहब, जब भी हम बॉन्ड की बात करते हैं तो क्या होता है, जैसे कि ये एच एफ के बीच में बॉन्ड बन रहा है साहब, ये बॉन्ड बन रहा है इलेक्ट्रॉन के पार्टिसिपेशन से बन रहा है कि साहब यहाँ पर एक इलेक्ट्रॉन हाइड्रोजन का, एक इलेक्ट्रॉन फ्लोरीन का और हाइड्रोजन और फ्लोरीन के बीच में साहब बॉन्ड बन रहा है। मेरी बात समझ रहे हो ना। जैसे कि मैं ये लिखूँगी ये क्लोरीन और ये क्लोरीन, इन दोनों के बीच में एक बॉन्ड बन रहा है, मतलब दो इलेक्ट्रॉनों का पार्टिसिपेशन है, ये हो रहा। अब साहब ये हाइड्रोजन बॉन्ड क्या है, ये ये क्या करामात है, हाइड्रोजन बॉन्ड की क्या क्या करामात है। तो एक फर्जी बॉन्ड एक तरह से, हाइड्रोजन को आवारा एलिमेंट कहते हैं और आवारा एलिमेंट ही ये वाला बॉन्ड जो है बनाता है। तो साहब होता क्या है, वो किस कंडीशन में बनता है, जब हाइड्रोजन एटम इलेक्ट्रोनेगेटिव एलिमेंट के साथ जुड़ता है। ओके, जब हाइड्रोजन एटम इलेक्ट्रोनेगेटिव एलिमेंट के साथ में जुड़ता है, बॉन्डेड होता है, तब क्या कहानी होती है कि जो इलेक्ट्रॉन जो पेयर है, इलेक्ट्रॉन जुड़ा है, वो इलेक्ट्रोनेगेटिव एटम की तरफ शिफ्ट हो जाता है। तो इसके ऊपर नेगेटिव चार्ज आ जाएगा, इसके ऊपर positive charge, negative charge, positive charge, negative charge, positive charge, ये क्रिएट होगा साहब। अब क्या हो रहा है साहब कि ये जो है इनके बीच में ये हाइड्रोजन एटम दूसरा मॉलिक्यूल है, उसके इलेक्ट्रोनेगेटिव एटम से अट्रैक्ट हो रहा है और इनके बीच में एक फर्जी बॉन्ड बन रहा है जिसे डॉट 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 से रिप्रेजेंट कर रहे हैं, और इसी बॉन्ड को क्या कहते हैं अपन, हाइड्रोजन बॉन्ड कहते हैं। मतलब सिर्फ एक अट्रैक्शन है, मॉलिक्यूल मॉलिक्यूल के बीच में अट्रैक्शन है, यहाँ पर कोई इलेक्ट्रॉन नहीं दिख रहा अपने को। मेरी बात समझ रहे हैं ना। जैसे ये एच एफ हो गया, ये एच एफ हो गया और ये एच एफ हो गया, इनके बीच में अट्रैक्शन फोर्सेस काम करना है। और हाइड्रोजन बॉन्डिंग के कारण होता क्या है, इस अट्रैक्शन फोर्स के कारण कि मॉलिक्यूल पास पास में आ जाते हैं।
तो कई कहानियां मिलेगी, इससे रीजन टाइप क्वेश्चन बनेंगे कि साहब एच टू ओ जो है लिक्विड फॉर्म में क्यों पाया जाता है? तो पाया जाता है साहब क्योंकि एच टू ओ के जो मालिक्यूल के बीच में, एच टू ओ के मालिक्यूल के बीच में कौन सा बॉन्ड पाया जाता है साहब? इनके बीच में हाइड्रोजन बॉन्ड पाया जाता है, इसलिए एच टू ओ लिक्विड फॉर्म में पाया जाता है। साहब H two S gas form में पाया जाता है, क्यों पाया जाता है? क्योंकि एच टू एस के मालिक्यूल में हाइड्रोजन बॉन्ड नहीं पाया जाता है तो वो गैस फॉर्म में पाया जाता है। हमारी बात समझ में आई? तो ये है भाई साहब एच टू ओ जो है, अ, क्या, क्या बात करें, जैसे कि ये आर ओ और ये एच, एल्कोहल जल में विलय है, क्यों है साहब? क्योंकि एल्कोहल के molecule, R, R O H alcohol है, तो एल्कोहल के मालिक्यूल और वाटर मालिक्यूल के बीच में क्या होता है? हाइड्रोजन बॉन्ड होता है, इसलिए एल्कोहल वाटर में सॉल्यूबल है, घुलनशील है। मेरी बात समझ में आ गई? तो ये हाइड्रोजन बॉन्ड के कारण इतनी सारी करामातें होती हैं। हाइड्रोजन बॉन्ड अगर प्रेजेंट नहीं है, मेरी बात समझना, हाइड्रोजन बॉन्ड अगर प्रेजेंट, अ, नहीं है तो मालिक्यूल क्या हो रहेंगे? दूर दूर रहेंगे, डिस्टेंस पर रहेंगे, उसके कारण जो है गैस फॉर्म में रहेंगे। लिक्विड में मालूम है ही है कि मालिक्यूल क्या होते हैं, पास पास होते हैं, नियरेस्ट होते हैं। अब ये जो हाइड्रोजन बॉन्ड जो होते हैं, टाइप्स ऑफ हाइड्रोजन बॉन्ड, एक तो होता है साहब इंटरमालिकुलर हाइड्रोजन बॉन्ड। तो ये वाले जो बॉन्ड है, इन वाले बॉन्ड को अपन क्या कहते हैं साहब? ये है intermolecular hydrogen bond, intermolecular hydrogen bond. ये वाले सेम टाइप के मालिक्यूल में हो सकता है या डिफरेंट टाइप के मालिक्यूल में, तो इसको कहते हैं इंटरमालिकुलर हाइड्रोजन बॉन्ड। समझ में आया? एक होता है इंट्रामालिकुलर हाइड्रोजन बॉन्ड, इंटर और इंट्रा, सिर्फ इंटर और यहां पे लिख रहा हूं intra, okay, intramolecular molecular hydrogen bond. दोनों में साहब डिफरेंस क्या है? ये डिफरेंट डिफरेंट मालिक्यूल है, सेम टाइप के मालिक्यूल हो सकते हैं या डिफरेंट डिफरेंट टाइप के मालिक्यूल, लेकिन डिफरेंट अलग अलग मालिक्यूल होना चाहिए, डिफर मालिक्यूल होना चाहिए। इसमें एक ही मालिक्यूल है साहब पूरा। जैसे कि ये बात करूं मैं कि ये कोई मैंने कंपाउंड्स लिया है, मेरी बात समझना, इसमें यहां पर मैंने OH जोड़ दिया साहब और यहां पर जोड़ दिया मैंने C H O, C double bond O और ये H। इसकी आर्थो पोजीशन पर OH है, आर्थो हाइड्रोक्सी बेंजल्डिहाइड नाम है इसका। क्या है? आर्थो हाइड्रोक्सी बेंजल्डिहाइड। अब ये है तो एक ही मालिक्यूल, लेकिन इसी मालिक्यूल में क्या हो रहा साहब कि इसमें हाइड्रोजन एटम भी है और इलेक्ट्रोनेगेटिव एलिमेंट ये रहा, तो ये पार्शियली पॉजिटिव चार्ज और ये पार्शियली नेगेटिव चार्ज, ये पार्शियली नेगेटिव चार्ज, और यहाँ इस हाइड्रोजन और इस ऑक्सीजन के बीच में अट्रैक्शन फोर्स काम करेगा और वो यहाँ पर बनेगा हाइड्रोजन बॉन्ड। तो ये एक ही मालिक्यूल में बन रहा है।
दूसरा मालिक्यूल होगा उसमें दूसरा हाइड्रोजन बॉन्ड बनेगा, तीसरा होगा उसमें तीसरा हाइड्रोजन बॉन्ड बनेगा। लेकिन इससे क्या हो रहा है, मालिक्यूल पास पास में तो नहीं आ रहा, और मालिक्यूल क्या है, डिस्टेंस बढ़ती जाएगी क्योंकि हाइड्रोजन बॉन्ड बन रहा है। तो ये हाइड्रोजन बॉन्ड अच्छा नहीं है, अपोजिट काम करता है इस हाइड्रोजन बॉन्ड के। इस हाइड्रोजन बॉन्डिंग के कारण तो मालिक्यूल पास पास में आते, इससे डिस्टेंस बढ़ती है। इसमें अगर अपन कहें कि इसका जो है बॉइलिंग पॉइंट जो है वो क्या हो जाएगा, इसका बॉइलिंग पॉइंट, जैसे वाटर का बॉइलिंग पॉइंट कितना होता है, हंड्रेड डिग्री सेल्सियस होता है साहब, है ना। तो अगर मैं कहूँ कि इनमें जो है हाइड्रोजन बॉन्ड बनने के कारण क्या होता है, बॉइलिंग पॉइंट क्या होता है, कम होता है, और इसमें बॉइलिंग पॉइंट क्या हो जाएगा, बढ़ जाएगा। मेरी बात समझ रहे हैं ना। जैसे वाटर का बॉइलिंग पॉइंट यहाँ पे हंड्रेड डिग्री सेल्सियस है ना, सॉरी इनमें जो है बॉइलिंग पॉइंट, हाँ इनमें बॉइलिंग पॉइंट क्या होता है, ज़्यादा होता है, इनमें बॉइलिंग पॉइंट ज़्यादा होता है। और इस टाइप में इसमें क्या हो जाएगा, बॉइलिंग पॉइंट क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा, डिक्रीज हो जाएगा, डिक्रीज हो जाएगा, और इसमें बॉइलिंग पॉइंट क्या होता है, इंक्रीज हो जाता है। ओके, ये इतना ज़्यादा फर्क पड़ जाता है क्योंकि गैस फॉर्म में आ जाता है ना, ये मालिक्यूल दूर दूर होते हैं। अब ये कहानी जो मैंने बताई है वही इसको जो है थ्योरी के रूप में लिखा हुआ है हाइड्रोजन बॉन्डिंग के बारे में। एग्जाम में जो आपको लिखने का जो तरीका होता है, मेरी बात समझना, कुछ भी ज़्यादा रटने की आवश्यकता नहीं, अपनों को कहानी टाइप जो भी है, जितने जितने वर्ड्स याद रहे उनको सिस्टमेटिक तरीके से लिखना रहता है, और थोड़ा कॉपी तो भरना ही रहता है। और इतना ज़्यादा जो कॉपी चेकर को इतना ज़्यादा बेवकूफ़ भी नहीं समझ सकते हैं कि उन्हें नहीं देखते होंगे, है ना। कॉपी चेक होती होगी, सिस्टमेटिक ही चेक होती होगी, और थोड़ा ज़्यादा लिखना पड़ता है, बस ये है, ठीक है। चलिए, तो अब जो है जैसे हाइड्रोजन बॉन्ड की बात करें तो when hydrogen bond is covalently bonded to highly electronegative element, है ना, हाईली इलेक्ट्रोनेगेटिव, इलेक्ट्रोनेगेटिव एलिमेंट जैसे फ्लोरीन के साथ में जुड़ रहा है, ऑक्सीजन के साथ में, नाइट्रोजन के साथ में, तो जैसे फ्लोरीन के साथ में H F, H F, H F ये बात करिए अभी जस्ट, तो ये जो है हाइड्रोजन बॉन्ड बन रहा है, हाइड्रोजन बॉन्ड बन रहा है। ओके, तो इलेक्ट्रोनेगेटिव एलिमेंट होना चाहिए, इलेक्ट्रोनेगेटिव एलिमेंट नहीं होगा तो यहाँ पर जो कहते हैं कि ये, ये कमाल की बात होती है ये वाली, तो ये जो है इलेक्ट्रॉन जो है इलेक्ट्रॉन पेयर अगर इलेक्ट्रोनेगेटिव एलिमेंट की तरफ शिफ्ट नहीं होगा तो इसके ऊपर नेगेटिव चार्ज नहीं आएगा और इसके ऊपर उतना पॉजिटिव चार्ज क्रिएट नहीं होगा, और यदि पॉजिटिव चार्ज क्रिएट नहीं होगा, ज़्यादा पॉजिटिव चार्ज हो तो दूसरे मालिक्यूल से अट्रैक्ट भी नहीं होगा। मेरी बात समझ रहे ना। जैसे कि ये मैं बात करूँ एच आई में, तो एच आई में ये कंडीशन नहीं होगी क्योंकि इतना ज़्यादा शिफ्टेड नहीं हो रहा था, उतना ज़्यादा यहाँ पर पॉजिटिव चार्ज क्रिएट नहीं हो रहा है ना, इतना ज़्यादा यहाँ पर नेगेटिव चार्ज क्रिएट नहीं हो रहा, तो उस कंडीशन में हाइड्रोजन बॉन्ड नहीं बनता है।
मेरी बात समझे? तो when hydrogen bond is covalent bonded to a highly electronegative element such as fluorine, oxygen and nitrogen, ये ज़्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव एलिमेंट्स है। The hydrogen atom form a weak bond, एक नया बॉन्ड क्रिएट होता है, वीक बॉन्ड कहते हैं उसको, है ना। ये हाइड्रोजन बॉन्ड है, ये hydrogen bond, H F H F के बीच में हाइड्रोजन बॉन्ड, है ना, वीक बॉन्ड है with another atom of electronegative elements. Another atom, जैसे ये हाइड्रोजन है, अनदर एटम के इलेक्ट्रोनेगेटिव एलिमेंट की तरफ अट्रैक्ट हो रहा है। This weak bond is known as hydrogen bond, this may be represented as, है ना, <clears throat> जैसे ये तो बता रखा है H F H F H F के बीच में ये हाइड्रोजन बॉन्ड हो गया। ओके, ये कोई इलेक्ट्रोनेगेटिव एलिमेंट है, इससे अट्रैक्ट हो रहा है। तो where X and Y are electronegative atoms like fluorine और nitrogen, the dotted line represented hydrogen bond. Hydrogen bond को किससे रिप्रेजेंट कर रहे हैं साहब? डॉटेड लाइन से। And the solid line represent the original covalent bond. Original covalent bond को किससे रिप्रेजेंट कर रहे हैं? सॉलिड लाइन से। ओके, मेरी बात समझ में आ गई। For example in case of hydrogen fluoride H F, there is a hydrogen bonding between hydrogen atom of one molecule and the fluorine atom, hydrogen atom of one molecule and the fluorine atom another molecule. Okay, मेरी बात समझ में आ गई। मतलब ये वाला बॉन्ड तो कोवेलेंट बॉन्ड है, लेकिन ये वाला इस मॉलिक्यूल का हाइड्रोजन एटम दूसरे मॉलिक्यूल के इलेक्ट्रोनेगेटिव एलिमेंट्स से अट्रैक्ट हो रहा है और इनके बीच में एक नया बॉन्ड बन रहा है, फर्जी बॉन्ड बन रहा है, वीक बॉन्ड है ये। Hydro-, H F exist as an associated molecule H F. तो हाइड्रोजन बॉन्ड की कहानी समझ में आ गई। तो hydrogen bond is weaker than covalent bond. मेरी बात समझना, ये क्या है? वीक बॉन्ड है बजाय कोवेलेंट बॉन्ड के। Its strength lies between 8.45 kilojoule per mole, which is about 1/10 of the strength of normal covalent bond. चलिए कहानी समझ में आ गई है। अब बात करा आप ही की, की बात करा कि टाइप्स ऑफ हाइड्रोजन बॉन्ड। तो टू टाइप्स के हाइड्रोजन बॉन्ड बता दिए मैंने। एक तो होते हैं इंटरमॉलिक्यूलर हाइड्रोजन बॉन्ड और एक है साहब इंट्रामॉलिक्यूलर हाइड्रोजन बॉन्ड। कहानी क्लियर है? इंटरमॉलिक्यूलर और इंट्रामॉलिक्यूलर हाइड्रोजन बॉन्ड। अब है इंटरमॉलिक्यूलर कौन से वाले हैं साहब? Intermolecular hydrogen bond exist between atom of two or more molecules leading to the association, for example water and alcohol, है ना। ये तो है साहब आर ओ एच, ये अल्कोहल है, आर ओ एच, आर ओ एच ये है। Okay, water and alcohol are associated as polymeric Aggregates in the solid and liquid state but carboxylic acid and amides exist as a dimer, है ना, as a dimer of intermolecular hydrogen bond. ये भी इंटरमॉलिक्यूलर हाइड्रोजन बॉन्ड ही बन रहा है। ये है H C double O H और ये H C double O H. मेरी बात समझ में आई? जैसे ये, ये लिखा मैंने H C double O H, formic acid है साहब ये। फिर अगर बात करूं तो ये एच, फिर ये सी डबल ओ और ये O H, H C double O H formic acid में है, एक ही स्ट्रक्चर फॉर्म में यूं लिखी दियो। अब एक बॉन्ड यहाँ बन रहा है और एक बॉन्ड यहाँ बन रहा है, तो ये हाइड्रोजन बॉन्डिंग बन रही है, ठीक है। तो ये एक डाइमर के फॉर्म में हाइड्रोजन बॉन्ड बन रहा है, ये पॉलीमर के पॉलीमेरिक फॉर्म में बन रहा है, मतलब बहुत सारे मॉलिक्यूल अटैच होते जा रहे हैं। तो ये R O H, R O H alcohol है, या फिर ये कहूँ कि H O H, H O H, H O H, water water के बीच में हाइड्रोजन बॉन्डिंग है। तो ये किस टाइप की बॉन्डिंग है? इंटरमॉलिक्यूलर हाइड्रोजन बॉन्डिंग। अब बात करें इंट्रामॉलिक्यूलर हाइड्रोजन बॉन्ड, तो intramolecular hydrogen bond is form between two atoms, है ना, फॉर्म बिटवीन टू एटम्स, दो एटम के बीच में हाइड्रोजन बॉन्ड बन रहा, जैसे ये वाला हाइड्रोजन बॉन्ड बन रहा है यहाँ पर, ये एच बॉन्ड, ये हाइड्रोजन बॉन्ड बन रहा साहब, two atoms of the same molecule. शर्त क्या है यहाँ पर? सेम मॉलिक्यूल। यहाँ पे क्या है, यो मॉलिक्यूल डिफरेंट है, यो मॉलिक्यूल डिफरेंट है, यो मॉलिक्यूल डिफरेंट है, तो इंटरमॉलिक्यूलर हाइड्रोजन बॉन्ड और ये वाला bond intramolecular hydrogen bond is formed between two atoms of the same molecule. As a result of this, a 5 or 6 membered ring called a chelate. जब ये साइकिल बनती है, एक और चक्कर बन जाता है, इसको क्या कह सकते हैं अपन? किलेट कह सकते हैं। Chelate ring is formed. Example of compound showing this type of hydrogen bond are orthonitrophenol. एक तो आर्थोनाइट्रोफिनॉल, ये आर्थोनाइट्रोफिनॉल है, ये OH लगा हुआ है, ये आर्थोनाइट्रोफिनॉल, और एक है सैलिसिलिक, सैलिसिल एल्डिहाइड, है ना, या आर्थोहाइड्रोक्सी बेंजल्डिहाइड भी कहते हैं इसको। कहानी समझ में आ गई साहब? चलिए आगे बढ़े। तो अब वाटर सॉल्युबिलिटी, कुछ क्वेश्चन बन जाए ऐसे कि साहब ये वाटर सॉल्युबल है तो क्यों है? कहानी ये है कि hydrogen bond, water solubility, hydrogen bonding also accounts for the solubility of certain compound in water. For example, lower alcohol are freely Miscibles with water because their molecules form hydrogen bond. मेरी बात समझ में आ गई? ये आर ओ एच है, है ना। आर ओ एच करने के वे एल्कोहल ने के वे आर ओ एच, ये एल्कोहल है साहब, ये वाटर है, ये एल्कोहल है, ये वाटर मॉलिक्यूल है, ई के बीच में हाइड्रोजन बॉन्ड है तो एल्कोहल सॉल्यूबल है किसमें, वाटर में। मेरी बात समझ में आई? सिमिलरली डाईमेथिल ईथर, ये डाईमेथिल ईथर है, C H three O C H three, ये वाटर है, ये वाटर है, is also soluble in water because its oxygen form hydrogen bond with hydrogen atoms of water. ये होए तो ये हाइड्रोजन की बॉन्ड की कहानी समझ में आ गई। कुछ क्वेश्चन रीजन टाइप के क्वेश्चन बनेंगे, ये हाइड्रोजन ये इस ये लिक्विड फॉर्म में पाया जाता है और ये गैस फॉर्म में पाया जाता है, तो लिक्विड फॉर्म में क्यों पाया जाता है, तो ड्यू टू हाइड्रोजन बॉन्डिंग। एक ही जवाब है हाइड्रोजन बॉन्डिंग। अब अपना अगला, अगली कहानी चालू करते हैं एरोमेटिसिटी की, एरोमेटिक कंपाउंड की, एरोमेटिसिटी की, एरोमेटिक कंपाउंड की। तो एरोमेटिक कंपाउंड को अपन एक ही, अ, अपन एग्जाम्पल से समझेंगे एरोमेटिसिटी को, है ना। एक ही एग्जाम्पल आपके सामने पेश करेंगे, आपको सारी चीज़ें जो हैं क्लियर हो जाएगी। वो एग्जाम्पल क्या है, हम ले रहे हैं बेंजीन रिंग। क्या लेंगे साहब, बेंजीन रिंग। तो benzene and its derivatives is called aromatic compound. तो बेंजीन और इसके डेरिवेटिव जो है, बेंजीन रिंग और इसके डेरिवेटिव्स, व्युत्पन्न हिंदी में कहे तो, तो वो सभी क्या होते हैं साहब, एरोमेटिक कंपाउंड होते हैं। अब बेंजीन रिंग को देखो, इसकी शक्ल देखो कि ये एरोमेटिक क्यों है। तो इसके लिए शर्त क्या है साहब कि साहब ये एक तो साइक्लिक होना चाहिए, शर्त पहली शर्त क्या है, ये साइक्लिक कंपाउंड होना चाहिए। इसमें क्या होता है, alternate, alternate single bond, single bond और single bond double bond, single bond और डबल बॉन्ड होना चाहिए। दूसरी शर्त ये हो गई, अल्टरनेट होने चाहिए डबल बॉन्ड सिंगल बॉन्ड। मेरी बात समझ में आ गई? जो बॉन्ड है वो कॉन्जुगेशन में होने चाहिए। किसमें होने चाहिए, कॉन्जुगेशन। अगर डबल बॉन्ड सिंगल बॉन्ड है तो ये कॉन्जुगेशन प्रोसेस ही कहलाएगी। सभी जो कार्बन है इसके जो भी है वो किसमें होने चाहिए साहब, प्लेनर होना चाहिए। प्लेन में, किसमें, प्लेनर कंडीशन होनी चाहिए। एक और क्या शर्त है इसकी एरोमेटिसिटी के लिए कि four N plus two pi electron होने चाहिए। क्या शर्तें हैं, पांचवी शर्त लिख लेता हूँ, four N plus two pi electron होने चाहिए, four N plus two pi electron. जैसे कि इसमें एन बराबर अगर अपन एक माने तो यहाँ पे फोर इंटू वन है ना, four into one, four N की जगह क्या रख दिया, फोर एन प्लस टू, तो एन, एन की जगह क्या रखे, बेंजीन के लिए एक रखे, फोर एन प्लस टू तो ये हो जाएगा सिक्स पाई इलेक्ट्रॉन। कितने पाई इलेक्ट्रॉन होंगे? सिक्स पाई। एक बॉन्ड पाई बॉन्ड से दो इलेक्ट्रॉन, तो दो, दो चार और दो छः, मतलब टू फोर सिक्स, मतलब इसमें सिक्स पाई इलेक्ट्रॉन है। बेंजीन रिंग में कितने इलेक्ट्रॉन है? सिक्स पाई इलेक्ट्रॉन है। तो जिनमें सिक्स पाई इलेक्ट्रॉन है वो एरोमेटिक है। तो कहने का मतलब एन की जगह अगर जीरो रखे अपन तो four into zero plus two, तो कितने? टू पाई इलेक्ट्रॉन। और अगर एन की जगह अगर दो रखिए अपन, एन की जगह टू रखिए तो four into two plus two, तो टू फोर टू जा एट प्लस टू कितने? टेन, टेन पाई इलेक्ट्रॉन। तो two pi electron, six pi electron, ten pi electron, fourteen pi electron, इस, इस फार्मूले के हिसाब से आते जाएंगे। तो वो सभी कंपाउंड क्या कहलाएंगे? उन सभी कंपाउंड को क्या कहते हैं अपन? एरोमेटिक कंपाउंड कहते हैं। और वो ये कंपाउंड क्या शो करते हैं? एरोमेटिसिटी। जो एरोमेटिक कंपाउंड होते हैं वो क्या शो करते हैं साहब? एरोमेटिसिटी शो करते हैं। हमारी बात समझ में आई एरोमेटिसिटी से रिलेटेड? ओके, तो बेंजीन और उसके डेरिवेटिव्स होते हैं, बेंजीन रिंग और उसके डेरिवेटिव्स होते हैं, उनमें कुछ स्पेसिफिक प्रॉपर्टीज पाई जाती है और इस स्पेसिफिक प्रॉपर्टीज को ही क्या कहते हैं? एरोमेटिक प्रॉपर्टीज कहते हैं और इसी को एरोमेटिसिटी कहते हैं। इसी को क्या कहते हैं अपन? एरोमेटिसिटी कहते हैं। तो यही कहानी है कि benzene and other organic compound display certain characteristics properties that differentiate them from aliphatic compounds, है ना। किससे डिफरेंट होते हैं? एलिफेटिक कंपाउंड। एलिफेटिक कंपाउंड में एरोमेटिसिटी का गुण नहीं होता है। मेरी बात समझ में आ गई आपको? क्लियर है? एलिफेटिक कंपाउंड जैसे कि ये लिखा मैंने C H three, C H three, ethane, methane, propane, butane, ये इस टाइप के चेन में जो होते हैं ओपन चेन में, वो एलिफेटिक कंपाउंड है। तो this characteristic properties constitute what is called aromatic character और aromaticity. Okay, listed below are some noteworthy properties that signify the aromatic behavior. तो एरोमेटिक बिहेवियर के बारे में ये जो मैंने बातें बताई वो सारी लिखी हुई है, वैसे मैंने लिख दी, चार पांच कैरेक्टर ये बता दिया आपको। प्लेनर होना चाहिए, four n plus two pi electron होने चाहिए इसमें, ओके, कंजुगेशन होना चाहिए, ये सारी चीज़ें। तो ये कुछ शार्ट में अपने हिसाब से पॉइंट बना सकते हो, है ना, जरूरी नहीं कि सारी चीज़ें लिखना है। कि all those their molecule formulas suggested a very marked degrees of unsaturation. They are resistant to addition reaction which is unsaturated aliphatic compound undergo on the other hands. They readily undergo certain electrophilic substitution reaction देते हैं। क्या देते हैं साहब? ये इलेक्ट्रोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन देते हैं। कौन कौन सी? Halogenation, nitrogenation, sulfonation, Friedel Craft reaction. They are resistant to oxidation.
They are particularly more stable होते हैं, बस more stable in comparison to corresponding acyclic compound. They are essentially planar. क्या होता है ये? प्लेनर होते हैं साहब। साइक्लिक भी होते हैं, cyclic compound which contain a close system of conjugated double bond. They their pi electrons are delocalised. Delocalised होते हैं, अपनी जगह पर फिक्स नहीं रहते। रिजो-, जो रिजोनेंस होता है अपनी जगह डीलोकलाइज्ड, जैसे ये यहाँ पर है तो अगली कंडीशन में क्या हो जाएगा, ये वाला यहाँ पे आ गया, ये यहाँ पे आ गया, ये यहाँ पे आ गया, तो ये मिल गया अपने को स्ट्रक्चर। रिजोनेंस वाली कंडीशन होना चाहिए इसमें। Okay, their pi electron are delocalised. Localised मतलब अपनी जगह फिक्स नहीं होने चाहिए। अब फिक्स कैसे, जैसे कि कोई मैं स्ट्रक्चर बना रहा हूँ, ये, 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 ये और ये। अब इसमें साहब सिक्स पाई इलेक्ट्रॉन है, लेकिन ये डीलोकलाइजेशन नहीं होगा क्योंकि यहाँ वाला कार्बन जो है ये एस पी थ्री हाइब्रिडाइज होगा और इसके कारण ये आगे पूरी रिंग में डीलोकलाइज नहीं होंगे ये पाई इलेक्ट्रॉन, तो गड़बड़ हो जाएगी, तो एरोमेटिक नहीं होगा, भले सिक्स पाई इलेक्ट्रॉन है लेकिन, ठीक है। According to Huckel rules their ring contain four n plus two pi electron. क्या होना चाहिए, four n plus two pi electron होने चाहिए। तो ये एरोमेटिसिटी के लिए जितने पॉइंट्स याद रह जाए, आप चाहो तो जैसे इसको ये बड़ा पॉइंट इसको तोड़ मोड़ के दो तीन पॉइंट बना सकते हो साहब कि ये इलेक्ट्रोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन शो करते हैं, हाइलोजिनेशन नाइट्रेशन, एक पॉइंट ऊपर बन जाएगा। They are particularly more stable in comparison to corresponding acyclic compound, ये यहाँ तक एक पॉइंट बन गया। They are essentially planar cyc-, planar cyclic compounds, ठीक है। और अगला पॉइंट which contain a closed system of conjugated double bonds, their pi electrons are delocalised according to Huckel rule. Huckel rule follow करते हैं, four n plus two pi electron होने चाहिए इनमें। तो ये सारी बातें इनकी हो गई एरोमेटिसिटी की। तो एरोमेटिसिटी समझ में आ गई बेटा, चलो आगे बढ़ते हैं। अब एरोमेटिसिटी से रिलेटेड ये four n plus two pi two rule है, है ना, four n plus two electron, four n plus two rules. Huckel rules कहते हैं, हकल रूल फॉलो करने वाले एरोमेटिक कंपाउंड होते हैं। जैसे कि इसमें सिक्स पाई इलेक्ट्रॉन है, ये हकल रूल फॉलो कर रहा तो ये एरोमेटिक कंपाउंड है। इसमें एट पाई इलेक्ट्रॉन है, ये एरोमेटिक नहीं है। ये फोर पाई इलेक्ट्रॉन है, ये एरोमेटिक नहीं है। हकल रूल्स के अनुसार टू, सिक्स, टेन, फोर्टीन, एटीन ये इलेक्ट्रॉन है तो वो एरोमेटिक है साहब। हकल रूल ये कह रहा है four n plus two pi electron rule ये कह रहा है साहब। तो बेंजीन रिंग क्या है यहाँ पर, aromatic, two, six, ten, fourteen, eight C. Okay, तो on the basis of quantum mechanics Huckel proposed a law related to aromaticity which is called Huckel rules. According to this rule, a cyclic conjugated compound will be aromatic if its ring contain four n plus two electron, two pi electrons, where n integer है, integer 0, 1, 2, 3 जो भी हो सकता है। ओके, अगर n 0 होगा तो 2 पाई इलेक्ट्रॉन मिलेंगे, एक होगा तो 6 पाई इलेक्ट्रॉन मिलेंगे, 2 होंगे तो 10 पाई, 3 होंगे तो 14, 4 होंगे तो 18 पाई इलेक्ट्रॉन। इससे ज़्यादा आगे शायद नहीं होगी क्योंकि बड़ी रिंग होती है तो वो प्लेन में होना मुश्किल होता है।
Okay, that is extra stable and exhibit electrophilic substitution reaction easily. Thus benzene is aromatic, whereas cyclobutadiene and cyclooctatetraenes, ठीक है, those monocyclic conjugated polymethane are not aromatic, है ना। Monocyclic conjugated polymethane are not aromatic. Uh, several theories were proposed to explain the aromatic characters or aromaticity in benzene compound, of which following two are considered valid and more important. तो ये है Huckel rule, four N plus two pi electron जिन कंपाउंड में होते हैं वो एरोमेटिसिटी शो करते हैं। बस इतना सा बताना है। इनमें two six ten fourteen pi electrons होते हैं, एरोमेटिसिटी शो करते हैं साहब। एरोमेटिसिटी के कारण स्टेबिलिटी आ जाती है साहब। ओके, जैसे कि ये साइक्लोब्यूटाडाइन, ये है साइक्लोब्यूटाडाइन, ये है साइक्लोऑक्टाट्राइन, ये एरोमेटिक नहीं है, नॉट एरोमेटिक, ये एरोमेटिक है साहब। कहानी समझ में आ गई होगी। अब बात करें साहब covalent bond fission. Okay, covalent bond fission में कुछ नहीं है, दो तरह से बॉन्ड फिजन होता है। बॉन्ड का टूटना दो तरह से होता है, एक तो होमोलाइटिक और एक हेट्रोलाइटिक। हमारी बात समझ में आई? एक तो होमोलाइटिक ने एक हेट्रोलाइटिक। अब मैं बात करूं आपकी, कई बात करूं साहब, बात तो करनी पड़ेगा साहब। जैसे कि ये मैंने लिया है R X, okay, R X लिया है। ये दो एटम मान लो, इनमें ये ग्रुप है, एटम है, जो भी है एटम है, इनमें अगर इलेक्ट्रॉन को यहां से तोड़ूं मैं, बीच में से टूटे, टूटेगा बॉन्ड, तो आर रेडिकल और ये एक्स रेडिकल, तो इसको कहते हैं homolytic bond fission, homolytic bond fission. और जब कहानी ये हो जाए कि ये आर और एक्स, तो ये पार्टनरशिप का जो इलेक्ट्रॉन जोड़ा किसी एक एटम पर पहुंच जाए, तो जहां पर जाएगा उसके ऊपर तो नेगेटिव चार्ज आएगा। मेरी बात समझ रहे हो? एक्स माइनस और जिधर से जा रहा है उसके ऊपर पॉजिटिव चार्ज। तो जब भी हेट्रोलाइटिक बॉन्ड फिजन होगा, हेट्रोलाइटिक मतलब विषमांश बंध विखंडन अगर हिंदी में गए तो, और ये होता समांश मतलब बीच में से बॉन्ड टूट रहा है। मेरी बात समझ रहे हो ना? अगर बीच में से अगर बॉन्ड टूट रहा है तो उसको क्या कहेंगे, होमोलाइटिक। और यदि पूरा बॉन्ड कहां से जा रहा है, इसमें इधर से जा रहा है पूरा, ये पूरा बॉन्ड इसके पास चला गया तो इसके ऊपर नेगेटिव चार्ज आ गया, तो ये क्या हो जाएगा, हेट्रोलाइटिक बॉन्ड फिजन। तो बॉन्ड फिजन समझ में आ गया ना, टू टाइप से होता है। जब होमोलाइटिक बॉन्ड फिजन होता है तो आपके सामने साहब क्या बनेंगे, रेडिकल्स फॉर्म होंगे। कई फॉर्म होगा रेडिकल, इन्हें के रेडिकल, फ्री रेडिकल, और इन्हें के हैं Positive charge negative charge form होते हैं। ओके, जब हेट्रोलाइटिक बॉन्ड फिजन होता है, जब विषमांश बंध विखंडन होता है, तो ये कंडीशन आती है। समझ में आ गया? और है क्या कोवेलेंट? कोवेलेंट बॉन्ड मतलब दोनों के साझेदारी से बॉन्ड बना है, दोनों की पार्टनरशिप से बॉन्ड बना है, कोवेलेंट बॉन्ड कहते हैं इसको। तो कोवेलेंट बॉन्ड फिजन अपनों ने दो तरह से बताना अपने को, एक तो होमोलाइटिक और एक हेट्रोलाइटिक। ये जो हो रहा है देखो, यहाँ पे आप देखो आर एक्स और वाई माइनस, तो यहाँ पर ये पूरी तरह से जो बॉन्ड गया है, ये एक्स माइनस निकल गया और वाई माइनस फिर इससे, तो प्रति सब सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन हो रही साहब ये। ऐसे ही ये आर एक्स तो आर प्लस और एक्स माइनस, फिर आर प्लस और वाई माइनस, तो आर वाई बन गया यहाँ पर। ये कंडीशन हो रही है। मेरी बात समझ में आ रही है? एक कंडीशन ये है बॉन्ड फिजन की, एक ट्रांजिशन स्टेट फॉर्म हो रही है, इधर से बॉन्ड ब्रेक हो रहा है, इधर बॉन्ड जुड़ रहा है, तो ये ट्रांजिशन स्टेट फॉर्म हो रही है, ये भी हो रहा है एक कंडीशन। एक कंडीशन ये हो रही है कि ये एक्स और वाई है, इनके इलेक्ट्रॉन जो है ये बॉन्ड बना है, ये एक्स और ये वाई है, इन दोनों के बीच में बॉन्ड बना हुआ है, तो ये दो इलेक्ट्रॉनों की पार्टिसिपेशन बना, इसका इलेक्ट्रॉन इसने ले लिया, इसका इलेक्ट्रॉन इसने ले लिया, तो एक्स रेडिकल वाई रेडिकल, इसको क्या कह रहे हैं अपन, होमोलाइटिक बॉन्ड फिजन। क्या कह रहे हैं? होमोलाइटिक बॉन्ड फिजन कह रहे हैं। ओके, हेट्रोलाइटिक में पॉजिटिव नेगेटिव चार्ज बनते हैं और होमोलाइटिक में फ्री रेडिकल बनते हैं। हमारी बात समझ में आई? चलो आगे बढ़ा साहब। तो यो है कोवेलेंट बॉन्ड फिजन। सिंपल कहानी है होमोलाइटिक और हेट्रोलाइटिक बॉन्ड फिजन की, ठीक है। ये होमोलाइटिक हेट्रोलाइटिक बॉन्ड फिजन। अब ये कहानी थोड़ी ये है कि कोवेलेंट बॉन्ड फिजन के बारे में बता रहा कि in general the organic compound, in the general organic compound are covalent compound and their chemical reactions are nothing but breaking and formation of covalent bond. Consider for example a, a reaction of a molecule Rx with reagent Y to form another covalent compound RY बन जाता है साहब। In the above reaction, a covalent bond Rx is broken and new bond Ry is formed. The process could follow any of two path. Two path, two condition में अपने पास जो है आर वाई बन सकता है। ओके, दो कंडीशन रहेगी। क्या बनने की साहब? एक आर वाई यहाँ पर भी बन रहा है और आर वाई यहाँ पर भी बन रहा है, है ना। एक कंडीशन ये भी है कि आर वाई, ठीक है, ये वाला बॉन्ड पूरी तरह से टूट जाएगा, फिर आपके सामने आर वाई बन जाएगा और ये एक्स माइनस बाद में निकल जाएगा। एक कंडीशन ये भी है कि ये जो एक्स वाई है, एक्स वाई का क्या होगा, फ्री रेडिकल बनेगा, एक्स रेडिकल वाई रेडिकल, और फिर जो है क्या होगा, एक्स रेडिकल वाई, ये होमोलाइटिक बॉन्ड फिजन है और एक ये हो रहा है हेट्रोलाइटिक बॉन्ड फिजन हो रहा है।
तो the old bond R X is broken first and then new bond formed, ये कंडीशन हो रही। The breaking of the old bond and formation of the new bond may occur simultaneously, दोनों साथ साथ में चल रहे हैं। ब्रोकी ब्रेकिंग भी हो रहा है, इधर से ब्रेकअप हो रहा है और इधर से जुड़ना हो रहा है साहब, दोनों कंडीशन साथ साथ में चल रही है। ब्रेकअप भी होशियार आदमी है, ज़्यादा टाइम सहन नहीं कर सकता है, तो ब्रेकअप इधर से ब्रेकअप हो रहा है, इधर से जुड़ना चालू हो गया। However the actual fission of covalent bond may occur in two ways. Covalent bond का फिजन दो तरह से हो सकता है, कैसे? एक तो होमोलाइटिक, ने एक हेट्रोलाइटिक। ये कहानी है, ये पूरी कहानी यही है। अब होमोलाइटिक फिजन साहब, होमोलाइटिक एंड हेट्रोलाइटिक, तो होमोलाइटिक फिजन की बात करें तो क्या बनता है साहब? फ्री रेडिकल बनता है, क्लियर है, ये तो समझा ही दिया है मैंने। जैसे कि ये सी एल और ये सी एल है, इसके दो इलेक्ट्रॉन यहाँ बता दिए, तो होमोलाइटिक बॉन्ड फिजन हो रहा, C L radical, C L radical, chlorine free radical बन रहे साहब, ठीक है। आर एक्स लिया आपने, आर एक्स, इसको आर और ये एक्स है, तो आर रेडिकल एक्स रेडिकल। कहानी समझ में आई साहब? ये होमोलाइटिक बॉन्ड फिजन है। ओके, हेट्रोलाइटिक बॉन्ड फिजन में ये आपने लिया आर एक्स इधर से है ना, अगर वहां समझ में आया तो यहाँ समझ लो, आर एक्स लिया, ये आर प्लस और एक्स माइनस, ये हो गया साहब। तो as a result of homolytic fission each fragment reaction retain its electron of shared electron pair forming highly reactive species called free radical or odd electron molecule. Odd electron molecule रहते हैं ये वाले, ओड इलेक्ट्रॉन मॉलिक्यूल कहते हैं इनको। This existence of this free radical is transitory and they immediately react with other free radicals. जो फ्री रेडिकल रहता है ना वो ज़्यादा टाइम रह नहीं सकता, वो दूसरे फ्री रेडिकल के साथ फिर कंबाइन करेगा और फिर मॉलिक्यूल बना लेगा, जो भी है अपना काम करेगा, ये आगे रिएक्शंस करेगा। This radical do not possess charge and are electrically neutral होते हैं। फ्री रेडिकल इलेक्ट्रिकल न्यूट्रल, कोई चार्ज नहीं है, ना पॉजिटिव है ना नेगेटिव है, तो इनको न्यूट्रल कहते हैं। Heat and UV lights, homolytic bond fission, इसका सीएल का होमोलाइटिक बॉन्ड फिजन हो रहा साहब, किस इधर से, बीच में से, बीच में से बॉन्ड टूटा साहब, है ना। In gaseous reaction chlorine chlorination of alkanes take place by attack of free radical, free chlorine radicals which are formed from chlorine by the action of UV light, है ना। जब क्लोरिनेशन होता है एल्केन का तो तब ये फ्री रेडिकल बनता है। बात करते हैं heterolytic bond fission. Heterolytic bond fission की कहानी समझाई दी कि in the heterolytic fission the shared electron pair is retained by one of the fragment which depends upon the electronegativity. जो इलेक्ट्रोनेगेटिव एलिमेंट होगा उसके पास जाएगा फ्रेगमेंट्स। अब ये यहाँ पे ठीक है, तो क्या हो रहा है, जैसे आर एक्स का फिजन हो रहा है, मेरी बात समझना, ये ये बता रखा है, ऐसे बता रखा है, आर एक्स का फिजन हो रहा है तो क्या हो रहा है, अगर ये इलेक्ट्रोनेगेटिव एक्स से ज़्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव है तो आर के ऊपर प्लस और एक्स के ऊपर माइनस होगा। और अगर कंडीशन ये बन रही है कि ये ज़्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव है तो आर के ऊपर क्या हो जाएगा साहब, माइनस, और एक्स के ऊपर क्या हो जाएगा, प्लस हो जाएगा। ये बता रखा है। अगर आर इलेक्ट्रोनेगेटिव ज़्यादा है, ए, एक्स इलेक्ट्रोनेगेटिव ज़्यादा है तो एक्स के ऊपर नेगेटिव चार्ज और आर के ऊपर प्लस, कार्बो, कार्बोकेटायन बनेगा, है ना, कार्बोनियम बनेगा। और यदि आर जो है ज़्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव है तो इलेक्ट्रॉन पेयर आर के पास आ जाएगा, किसके पास आ जाएगा, आर के पास आ जाएगा, तो आर के ऊपर नेगेटिव चार्ज और एक्स के ऊपर पॉजिटिव चार्ज, तो कार्बोनियम, कार्बोएनायन बनेगा। ओके, ये कहानी होती है। तो heterolytic fission of organic compounds generally take place in solution and the energy required for fission is partially obtained from energy of solution of the ions. Speed of fission depend upon the nature of the solvent. जो सॉल्वेंट किस सॉल्वेंट में अपन डाल रहे हैं उसके ऊपर डिपेंड करेगी इसके फिजन की, कैसे कितना जल्दी इसमें ये जो है फिजन हो जाएगा, आयन में डिवाइड हो जाता। It is greater in polar solvent, polar solvent के अंदर अच्छा हो जाएगा ये, like water and gets catalysed by ionic catalyst acid and bases. तो ये कहानी है साहब। तो मैंने इस आज के इस टॉपिक में मैंने तीन चीज़ें के बारे में डिस्कशन करी। एक तो होमोलाइटिक हेटेरोलाइटिक बॉन्ड फिजन के बारे में डिस्कशन करी साहब अपनों ने, एक करी अपनों ने हकल रूल्स के बारे में, एरोमेटिसिटी के बारे में डिस्कशन करी, और साहब अपनों ने हाइड्रोजन बॉन्डिंग के बारे में डिस्कशन करी। आई होप, मैं उम्मीद करता हूँ कि ये जो है आपको तीनों टॉपिक अच्छे से समझ में आए होंगे और अब आपको एग्जाम में रिमाइंड करने में दिक्कत नहीं आएगी। ओके, तो साथियों मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए ओके बाय, जय हिंद।